स्वागत है आपका the Himalayan study YouTube channel पर। हम आशीष कुमार रस्तोगी आज आपके सामने हम महत्वपूर्ण सूचना लेकर आए हैं। इस वीडियो में हम तीन पॉइंटों पर चर्चा करेंगे, जैसे इसमें उत्तराखंड में लेखपाल भर्ती और CTET, और तीसरी सूचना है आपकी प्रवक्ता भर्ती के संबंध में। इस वीडियो को आप लोग पूरा ज़रूर देखें और आप लोग हमारे इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो देखिए, पहली सूचना आपके लिए है कि जैसे कि हमने आपको सुबह एक वीडियो प्रोवाइड कराई थी, उसमें आपको बताया था कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की ओर से प्रवक्ता की वैकेंसियां ऑनलाइन होने वाली हैं आज। इसमें आज जो है सब्जेक्ट का पूरा ब्यौरा दे दिया गया है, कितनी वैकेंसियां खाली हैं। तो ये वैकेंसी आपकी हैं प्रवक्ता राजकीय आश्रम पद्धति इंटर कॉलेज परीक्षा 2021, और इसमें लिखा है कि ऑनलाइन आवेदन प्रारंभ होने की तिथि 18/6/2021 है। और इसमें दे रखा है कि ऑनलाइन परीक्षा शुल्क बैंक में जमा करने की अंतिम तिथि 15/7/2021 इसमें बताई गई है और ऑनलाइन आवेदन स्वीकार की जाने की अंतिम तारीख 19/7/2021 है। तो इसके बाद हम देखते हैं इसमें कौन-कौन से सब्जेक्टों में कौन सी वैकेंसियां हैं। तो देखिए, आपके सामने ये वैकेंसियों का ब्यौरा है, जो कि ये विज्ञापन आ गया है इसका प्रवक्ता के लिए। तो इसमें भौतिक विज्ञान की वैकेंसियों की संख्या इसमें टोटल है 30 वैकेंसियाँ, और इसमें रसायन विज्ञान की वैकेंसियाँ आपकी 26 और जीव विज्ञान की वैकेंसियाँ निकली हैं आपकी 33, और इसमें नंबर 4 है गणित की वैकेंसी आपकी 35, और ये टोटल मिला के 124 पदों पर प्रवक्ता के लिए आवेदन प्रक्रिया शुरू हो रही है, यानी कि 18 जून 2021 से। इस वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा ग्रुप में शेयर करें ताकि सभी को ये जानकारी मिल जाए। यानी कि ये वैकेंसी आपकी मैथ और साइंस की साइंस की निकली है, जो कि यानी कि प्रवक्ता के लिए है उत्तर प्रदेश में, और ये वैकेंसियाँ उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा जारी की गई हैं। तो देखिए, दूसरी सूचना आपके लिए है, उत्तराखंड से लेखपाल भर्ती के ऑनलाइन आवेदन शुरू होने जा रहे हैं। इसमें लिखा है कि उत्तराखंड अधीनस्थ चयन आयोग ने पटवारी के 366 और लेखपाल के एक पदों पर वैकेंसियां निकाली हैं। इन पदों पर आवेदन प्रक्रिया 22 जून से शुरू होगी।
उम्मीदवार ज़्यादा जानकारी के लिए आयोग की ऑफिशियल वेबसाइट यानी कि triple S dot U K dot G O V dot in पर जाकर लेटेस्ट नोटिफिकेशन चेक कर सकते हैं। तो ये आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी है कि उत्तराखंड से लेखपाल भर्ती और पटवारी के ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया शुरू हो रही है। अधिक जानकारी के लिए आप लोग जो हैं नेट पर जाकर इसको चेक कर सकते हैं और आप लोग हमारे इस चैनल को लाइक करना ना भूलें और कमेंट में ज़रूर बताएं कि हमारे द्वारा बनाई गई वीडियो आपको ये कैसी लगी। तो तीसरी सूचना आपके लिए है CTET के संबंध में। जैसे कि चर्चा में चल रहा था कि इसका जो नोटिफिकेशन जल्दी आएगा CTET का, तो देखिए ये हमें न्यूज़ मिली है यानी कि न्यूज़ 18 चैनल के माध्यम से। तो इसमें दे रखा है कि केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा यानी कि केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड जल्द ही 20 जून तक केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी कि सी सी टी ई टी के संबंध में अधिसूचना की घोषणा कर सकता है। उम्मीदवारों को सलाह दी जाती है कि CTET परीक्षा 2021 के नवीनतम अपडेट के लिए बोर्ड की आधिकारिक website C TET dot N I C dot in पर जाकर नज़र रखें। इस बीच ऐसी अटकलें हैं कि कोरोना वायरस महामारी के बीच परीक्षा स्थगित की जा सकती है। ये जानकारी हमें मिली है न्यूज़ 18 चैनल के माध्यम से। उसमें साफ-साफ दे रखा है कि ये हो सकता है कि इस बार आपकी CTET के फार्म जो हैं ऑनलाइन नहीं आए कभी। ये जानकारी इसमें दे रखी है कि ये परीक्षा आपकी स्थगित भी हो सकती है इस साल। और जैसे भी सूचना कोई हमें मिलेगी, या तो इसकी ऑनलाइन प्रक्रिया जल्द शुरू हो जाएगी, अचानक कभी सूचना मिल जाए तो हम आपको इसी चैनल के माध्यम से जानकारी प्रोवाइड करा देंगे। और ये परीक्षा नहीं भी होगी तब भी आपको जानकारी इसी चैनल के माध्यम से मिल जाएगी। तो आप लोग हमारे इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखते रहिए आप लोग हमारा channel the Himalayan study YouTube channel. धन्यवाद।